साथियों नमस्कार मैं उपेन यादव आप सबका इस लाइब प्रोगाम में स्वागत है साथियों विभन मुद्दों के लेकर कल रात को मैंने एक ट्वीट किया था कि भरती परिक्षाओं में पेपर लीग नकल बश्टाचार कैसे रोगा जा सकता है सरकार को क्या करना चीह ह और लंबीत और नहीं बर्तियों सही तमाम मुद्दों को लेकर आज लाइव के लिए मैंने रात को ट्वीट किया था पेस्वीट को डाला था और अन्य कई मुद्दों को लेकर इस लाइव में चर्चा करूंगा लेकिन सबसे पहले मैं उन प्रदेश की जनता को यूवा को मीडिया को तमाम लोगों को धन्यवाद देना चाहूंगा कि जो बहुत देनिक बासकर के जो संभू है देनिक वासकर का जिन्होंने सर्वे करवाया था जिसमें सेकेंड नंबर पर लाने का काम आप लोगों ने किया आप लोगों को बहुत बहुत धन्यवाद और उन लोग इसके योओं का करारा तमाचा उनके गाल पे था क्योंकि हर योओं ने बता दिया कि उपएन यादों के साथ है सातियों पूरु मुख्य मुख्य मंत्री सांसाथ विधायक पीशीची चीप सचिन पाइलेट जी उनके 41 परतीसट वोट आये हैं और माने ने है समानिय है और सेकिंड मेरे 38 परसेंट वोट है क्योंकि मैं किसान का बेटा हूं समानिय वेक्ति योओं के बीच में रहता हूं योओं के लिए लड़ता हूं तो यह मेरे लिए बड़े समानिय बात है सम तमाम जिनोंने वोट दिया समर्तन दिया मैं उनको बहुत ब मार्च के करीब 10 साल हो जाएंगे पहले मैं 9 साल बोलता था लेकिन मेरे दोस्त ने बताया कि आप लोगों के लिए जी जहां लगाकर मेहनत किया संगर्स किया लाट्या का या जेल गया अंचन गया है बहुत कुछ किया करीब 2 लाक लोगों को सरकारी जूब मिले है लेकि सातियों मुझे खुशिस बात की हुई कि जो लोग लगातार अपने आखों के माद्यम से रादनितिक सधेंटर के माद्यम से मुझे बदनाम करने कोशिस की जो मेरे प्रदिश के योओं ने जवाब दिया सेल्यूट ऐसे योओं को जो मेरे इस संकट में साथ खड़े चाहिए पंध साब लक्षमिकान पंध साब जी मुकैस माथूर जी और उनकी पूरी टीम को जिनों ने जो 61 सद्देशियों का एक और बाद में जोड़ा गया था साथ पहले थे जो चैन किया जिसमें आई-एस आई-पी-एस जिन को स्पोर्स में पुरुषकार मिले थे मेले मंत्री सांसर सब को चुना एक किसान के वेट्र को चुना जो मैं भी इसमें सामिल था और महोड लगा कर सभी रादनितिक पार्टियों के सामने यह नहीं था कर दिया कि उपएन यादो कमजोड नहीं प्रदेश के करोड़ों यह उनके साथ हैं तो साथ यह बड़ा मैस मैं विश्वास दिलाता हूं आपके लिए बार बार फोन करके परिशान कर वह उसको बावदूद ओना कोई समशे होगी कोई नकोई तो सात्यों आपके विश्वास पर कर मैं कह रहा था कि देखो कोई भी बहत्री कारिया अभी भी कर सकता है क्योंकि योग के नाम पर आदिती कोई भी कर सकता है आज लोगों ने मुझे इसलिए चुना कि आज उनके लिए दिन रात मेहनत दस साल से मैं कर रहा हूं और मुसे बहत्रीन कारे करने वाले जो सवाल उठाते हैं क्योंकि लगातार प्रदेश की मीडिया देश की मीडिया ने मेरा संगर्ष में साथ दिया मैं उनको शेलूट करता हूं सम्मान करता हूं लेकिन कुछ ऐसे भी जो केवल खुद के साथ साथ मीडिया जगत को बनाम करने के लिए कुछ चुनिंदे लोग है जो पता नहीं किस कारण में किसके बैखाव जो उल्टे कमेंड कर रहे हैं उनक को भी मुझसे ज्यादा समर्तन यह युवा देंगे आखों बिठाएंगे सम्मान देंगे लेकिन कम से कम सोचल मीडिया पर कमेंट करने भरमित करने के वजाए आप धरतल पर आकर संगर्ष करिया साथ दीजिए मैं खुद कह रहा हूं मैं खुद करूंगा लेकिन हम साथ द देनिक बासकर सम्मो को धन्यवाद और यौओं को धन्यवाद जो साथ तमाम जनता को धन्यवाद और मीडिया को धन्यवाद जो हमेशा हर संगर्स में हमारा साथ दिया है सातियों तमाम मुद्दों के लेकर मैं चर्चा करूंगा लेकिन जो मैंने कल एक विसे टॉपिक जो आए हों और जो और मुद्दो के लेकर चाहिए कंपूटर अनुदेशाग भरती में जो आजवारता हुई जो प्रदशन चलना पिसले तीन-चार दिन से लखनम में क्या हुआ कैसे समीदा से जीता हारी भाजी को जीता कर यहां राजिस्तान में लोगों को लेकर आया था आपके शामने रखूँगा लेकिन उससे पहले तमाम जो सुझाव है जो मैं विशे को लेकर वही में चर्चा करूँगा साती हूँ सातियों में चीज कह रहा था कि 20 जनवरी के अभी के वल यह त करने वाले क्योंकि जिले मंडल और संगटन को मजबूत बनाना और यह को जगाना हर तेसिल जिले और सब बात रखने के लिए तो साथ यो जो चीजे हैं पेपर लीग प्रकण कैसे रुकेंगे साथ यू रीड दोजार इकीस को जो पद बढ़ानी के मांग को लेकर धरना दे रहे हैं उनके आज प्रतिनी दी मंडल को आज फिर में सीमों लेकर बात रके जितनी मदद मुझसे हो रही है मैं कर रह होगा एक जरूर है प्रयोक्साला साइक बरती जो चिकेशा वाग की यह जिस वरती को रद कर दिया गया था और पूरे प्रदेश का देश को पता है फरवरी मांदूलन करके उस बर्टी को जिंदा करवाया नेम संसोदन करवाया दिपावल यहा बनाई और उसके अधिस उस जल से जल जारी करने कि तो आज प्रियोक साला साइक 15 से ज्यादा प्रियावरों खुशिया जाएगी उनको सुपकावना एडवांस में क्योंकि वहां दिखरी डटे हुए है यह को टेक्निकल प्रोब्लम आगी तो कल हो जाए लेकिन मुझे लगता है कि जो मुझे विश्वा सांग के भरती रद को जिंदा करवाकर और सब के सामने बड़ा नजीर पेस किया है लोग केते हैं लखनों के संगर्चे क्या अब दीर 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 देख लीजिए यह आपके सामने एक बड़ा हुदारम पेस हो रहा है और वहीं दूसरी इसी महने में क्यूंकि आज मुख्यम क्योंकि सातियों बता दूँ आपके सामने कि कई चीजे होती है जैसे नर्शिंग बरती 2013 है जैसे यह रीट ऐसाइब की मांग वाले सातियों जहां सेना पती को सेना का साथ नहीं मिल पाता है तो सेना पती क्या कर फिर कहते हम आए थे वह यह तीन सो का बादा करके 15 लोग हो नर्शिंग बरती दो जा तेरा के लिए कुल्दी प्राका जी से मिटिक करवाई आर्टी मेंडर में सी मिला मुख्यमंदी जी के सामने बात अगे जितनी कोशिस होगी मैंने कोशिस की है हर बरती के लिए कोशिस करता हूं और कई बरतियों में लगातार जहां प्रदेश में अहां का मचा रहता है कि पर लीख हो गया पर लीख हो गया इसको रोका कैसे जा सकता है इस पर मैंने सरकार तक भी उन तक भी यह सुजाव पहुंचाए हैं और हम लोग जन चेतना और यह सदर्शत अभ्यार पूरे राजिस्ताम यात्रा निकालकर सरकार पर रांदितिक पार्टियों पर सरकार पर एक प्रेसर बनाएंगे कि यहां को विश्यों को सुरुक्षित कैसे रखा जा सकता है पर लीख प्रकर्ण और फरजी डिग्रिया और जो नकल्चियों को कैसे रोका जा सकता है साथ एक चीज़ अधिकतर हमने देखा है की जो पेपर इस्टुटेंटों जब सेंटर बेंडर बेठने यह उसके बाद ही पृइपर वित्रन नेयुक्तर पहले reguli paper देने से पहले लोग वाँ से निकाल गार बेंज देतें तो गरबढ़या होती एक दो घंधे पहले वहां नहीं पूछ से विध्यारतियों को पृच्शारतियों को अंदर बैठने के बाद प्रिक्षा के अंदर पर पेपर वित्रन करवाई जाए उसकी वीडियो ग्राफी हो पूरे के जांसे लाया जाए तो उसके बाद जहां प्रिंट होते हैं पेपर वहां सरकार इस पर उसमें भी जो अध्यादेश लेक्षा या वह उसमें कोई लिप पाई जाती है तो उनकी सारी संपति जब्त होगी सब CJ देल में डाला जाएगा साथ साल का गेर जमंति कानून उन पर भी लागू होगा त और उसको हमेशा के लिए बालेकलिस्ट किया जाएगा वह कानून संम्पती जब्ड हो में चाहिए और जो कानून अब सभिजी लो में इस तई एक बार सभी जिलों में पेपर लिफ फरजी वाड़िया ज़िआ तमाम पीनि ड hyped जल एक सेल पागठन करों कि ए depend हैं हम क्या करते हैं के समय हेल ना लौप साथी नंवर डेते वेल बढ़ करनी एक इसताई सेल का हम कर बग STEPHAN हम कर दे एक जमसे किसी ने फोन किया तुरूंत उस नंबर को ट्रेस के अधार सब्सक्राइब डाला जाए और तमाम लोगों को ट्रेस करके एक्जाम से पहले उनको जेल में डाला जाए तमाम गिरों को गत्तियों को क्योंकि कई बार मेरे पास फोन आते हैं साब हमनी यह सूचना मिली लेकिन हम लोग हमारे पास वो टेक्नली जीनियां कैसे पकड़ पाए अगले वैक्ति को मैं कहता हूँ तो बुले आर मैं कहां जाओंगा पुलिस के बाद में कहता हूँ क्लेक्टिक पास जाओ या एक हलप नाई नंबर होगा एक है सैल होगा तो कोई भी व्यक्ति वहां कोल करके वह प्लीस परशासन के इस पैसल सेल हर जीले में होना चाहिए हर वरती प्रिक्साइब थे तो वो ट्रेस करें सब्लांच बंढ यह उस गिरोंको व्हत्ति को ट्रेस करके एक्जाम से पहले जेल में डाले तो यह तमाम चीजों को हम करेंगे तो कहीं कर लीग फर्जी वाड़े पर रोक लग सकती है तो इसके लिए हम सरकार पर हम सब लोग एक बड़ी ताकत के साथ जब मैं पूरे राजिस्तान वियात्रा करके सब एकठे होकर सरकार पर दबाब बनाएंगे एक बाहरी राजी को कोटा समाफ तो क्योंकि कई बार यह मामला इसलिए यह चीज भी राजे सरकार को करना चाहिए एक और सब्सक्राइब सरकार को जो भरती परिक्षा होके जो नियम इसपस्ठो अधिकरी की जैए गलती करनेवाले अधिकरीयों खिलाब कारवाई की जाए लेकिन इसके लिए एक जो एक ऐसी कमेटी घठन हो एक जो कमेटी का जो हाई पावर एक कमेटी ऐसा गठन हो जिसमें सीनर एडूकेट हो विद्वान जन हो कि उसमें क्या होता है कि कोट में भरती चले गई तो फिर क्या होता है नोटीस का जवाब नहीं दिया तारिक पे तारिक मिलती है सरकारी एडूकेट नहीं पहुंचा वि सब्सक्राइब करें इस सब्सक्राइब करें इस सुन्माई को आपको जाना है इसका जवाब नहीं दिया विबाक से जवाब दिलाओ सुनाई से पहले या को रोंटर चेंज कराना जल्दी सुनवाई करामेटी क्या जाए जिससे वह जल से जल सुनवाई करवा सके जवाब दिला सके और उसे बढ़ती परक्रिया को निया ले से जल से जल निकलवा सके तो सुपर विजन कमेटी का घठन करें सुपर विजन कमेटी कोंजी आरे वो कमेटी नहीं है समीधा वालों के लिए लोगों के लिए क रखोगी तो वो तुरुंत समंद्र एडुकेट से अधिकारियों से बात करके उनके साहिता करें समंद्र भरती का बिरतियों से उनको रात मिला है कोड़ से जल से निकलवाने का काम करें यह सुझाव सरकार के सामने मैं पर्मुख तोर पर रख रहा हूं सरमाने मुख्या मतरी से और इन सबसे मैं निवदन करना चाहूंगा इन सुझाव को लागू करेंगे तो कहने की विरुजगारों को न्याय मिलेगा बरती प्रकिया समय पर पाएंगी पारदिर से तक साथ हो पाएगी क्योंकि हम सब को पहल करनी होगी इसका लावा शातियों वीडियो गरापी के केंदर ग्रह जिले में यह दिया जाए जब अपना सिस्टा मजबूत हो जाएगा терबास पेपर लीग नहीं उने देंगे नकल के नहीं होंने देंगे तो दूसरे हमने लड़ाई लड़ेंगे साथ करने वाले भरवित करने वाले बहुत आजाएंगे लेकिन आपके लिए कोई नहीं लड़ेगा आपके लिए मैं लड़ रहा हूं यह सारी सुझाओ बहुषे के लिए जो पहुष चुका क्योंकि वह खोचुका ना वह इसलिए नहीं बदलेगा जब हजारों कि आप जुट जाते पहले तापको नहीं मिल जाता अब जो हो चुका उसमें कुछ नहीं होने वाला लेकिन बहुषे में किसी विरुजगास के साथ गलत नहीं हो इसके लिए मैं यूवा चेतना यात्रा के साथ सद्रसत अभ्यान जगा रहा हूं और सरकार तक बड़ा मेसेज पूचा रहा हूं कि यह चीज़े आपको करनी होगी से व बरती परिक्षा पारदी सिता के साथ समय पर पाएंगे और बष्टाचार पेपर लीक नकल पढ़कर यह तमाम रुख पाएंगे जो फर्जी डिप्लोमा खेल चल रहा है वह भी इस कानून में हमने सामिल करवाया है तो उसके आदेश भी जल्दो जिससे क्या है कि यह सारी परियास हम कर रहे हैं लेकिन साथी उससे पहले संगटन को मजबूत बनाना होगा तो यूवा चेतना यात्रा के साथ जो हम जो सदर्चात अब्यान जो सरकार तक मेसेज़ जाए कि लाखो लोगों को ओफ लाइन ओनलाइन हम जोडएंगे और सरकार तक मेसेज़ जाएगा क यह लाकों के संक्या कहिने के इनकी बात नहीं मानी तो 2023 चुनाओं में यहों का बड़ा रोल साभी तो कहिने कि यह आक्रोशित रहेंगे तो सरकार को इसी पार्टी उनको नुक्साने होगी तो ऐसे साथियों हम लोगों को अपनी ताकत पहले मजबूत बनाने होगी जिससे के शुरुआत हम कर यह कल मैंने योजना बनाई थी कि हम लोग क्योंकि सातियों कई बार क्या होता है कि हम आंूलन करके आं लेकर दुबराव आंदोन के लिए वापस टाकत चाहिए वापस बीड़ चीए तो सारी चीजिए तरीके से मांदोन करेंगे सरकार तक से स्पूचा अभी तक वो सदेश्य नहीं पकड़ा गया अभी तक उसके अगुसकांड का सबका आर्पीसी सदेश्य कौन था वो अभी तक उनका खुला सा नहीं हुआ लेकिन इंट्रू परता को या तो बिल्कुल खतम कर दो खतम नहीं कर पाओ तो पांच या दस नंबर का रखा जाए य तो परता समाप कि जाए या पांच या दस नंबर का ही रखा जाए जिससे बश्टा-चार को बोल बाला नभडे और योग्या विक्रिवार्ति को नियाए मिल सके भरती परिक्षाओं का कलेंडर जारी किया जाए को विगप्ति के सालेओ सुलेभाज जारी किया नहीं हो इन सब का ध्यान रखा जाए तो यह बरती प्रिक्षाओं का कलेंडर भी जा रही हो यह तमाम यह यूँआ चेतना यात्रा और जो हम एक अभ्यान चला रहे थे इसका एजंडर है इसके लिए हम सब मिलकर संगर्ज करेंगे और भाउषे में जो अब की बात नहीं कर रहा वह उसे में कभी भी 22 तरीट चोंच कभी भी भरतियों थर्डगेट की पहले रीट पातर्ता और शिक्सेवर्तियों सब्सक्राइब ज्यादा जोड़ा जाता है जिससे राजिस्तान के बिरतियों का क्या है कि ज्याद ज्यादा सब्सक्राइब ज्यादा मिलेगा अब जोब रीट में विवाद वा पातरता होगी पातरता में को घरवडी कर भी लेगा तो कहीं कि वहां कर देगा दूसरी में सब्सक्राइब जाएगी वहां भीड़ ज्यादा होती है तो ऐसे मैं दूशी बास समने ग्यान भी राज्तान का जुड़ेगा विवादों से बढ़ति बचके रहेगी लिए कि बहुशे के लिए पातरता प्लस और सिक्षा बढ़ति के लिए हम लोग मांग कर रहे हैं कि यह तो सातियों यह चीजे मैंने आप लोगों को बताया जो इन आने वाली बर्तियों को लेकर बेरोज़वारों के बचाने के लिए सुझाव है सरकार तक भी मैं सुझाव पूचा रहा हूं सरकार से भी मांग कर रहा हूं मानी मुख्यमंत्री जी तक बात पूचा रहो जो नहीं बर्तियों की बात थी सातियों नहीं बर्तियों के लिए जो मानी मुख्यमंत्री जी साधिकारियों से मिलेते उन्हों लगाता जनवरी फरवनी में बर्तियों की विकिप्तिया जा रहे होंगी जो लंबीत बर्तिया थी हमने का चार पांच काम जो बता रहे थे चा यह जो लंबीत भरतीया इस मेहने में और जो नई बरतिया है जो जनवरी के लिए लिए का था जब फर्स्ट गेड़ है सेकिंड गेड़ है पीट यह पीट आप पद बढ़ा दें के मांग करें जो पद बढ़ाए जाए वह मांग करें कि चार सुक्षट कुछ नहीं होने वाल तो जो जनवरी फर्वरी के लिए नहीं वर्ति को समय दिया गया था अब दीरे-दीरे हमारे मामलों का निस्तान हो रहा है सातियों हम लगाता संगर्च कर रहा है प्रेसर बनना रहा है जिसे आप लोगों की मांग पूरी हो सके साथ के लिए आज रीड वडंवर्थी 2021 का अगवरती भी गया था मैंने दिख साथी ओ मैने बढताई था एक साथ से वार्ता करवाई कुल्दी प्राकाजी से करवाई और आज आर्थी मीडम से मैंने दुबरा आपके सदस्य वहां से कर्शन कुमार रहे था मैंने बात रखे आंदोलन आप करे मिनका पहले दिन समय नेत्रतु नहीं कर था कोई भी कर सकता है लेकिन मेरा जिता सायोग तम मेरा भी वेल्यू है जब नो साल बार लोगों संगर नियाई मिल रहा है जिसकी बर्तियों लिए समझो तो हो गया तो मैं वहां बैट नहीं पास लेकिन जिता मुझे मदद हुई मैं पूरी मदद कर रहा हूं उसके बावजूदी कई लोग कर रहे कि सपोर्ट नहीं कर हिसाना था मुख्या मंतरी जी मिलाया और सब यहां आज मिल वाया ओं कि लोग वहां बैटे डेट सो दोसो लोग कमेंट करें हजारों जिए घर बैटे बैटे रजाई में से कमेंट कर रहे कि आप साथ नहीं दे अरुए मैं तो कल भी जाके आए था आज वीजा कि आया था म मैं नीग नेत्र्टव करने वाले वहां कर लेंगे यही मेंडम कहा कि विपाब उदार्ण रेने निया खिए पिछली सरकार ने बढ़ा हूँ आ विदाने पढ़ाये थे बाद में उना और तो उन्होंने लेटर दिया था जया बता देंगे जो इस तति निकल क्या है मैंने आपको बता दिया लेकिन आप लोग बीच में मुझे पसा दिया कि यार उपेने आदो पचाजार का साथ नहीं देना दूस्ति तब कह रहे हैं जो और जो नहीं तैयारी जो और बरती कंजा वोले आप उनका साथ दे रहे हो वह य भए यार भाई कंसे कम मुझे तो बक्स हो कंसी का माफ लोगों के लिए में लड़ रहा हूं गाली देना तो राजनिताओं को दो जो घर बैठे आवाज उठाते यूंक नाम पे रादनेती करते उनको कहो कि कंसे कम अब लड़िये कंसे कम आपकी आवास तो उठा रहा हूं कोई किसी में रखना मान सब यह सब जहां सिल करें तो रहाँ लेकिन फिर फिर प्रियास मॉझटे मुझे निए पाओं गचा था मना कर दिया टांए इसकी विक उत्वी जीधिक के लिए जब मेरी बात इस और आय ठीक हुआ जो मामला चल रहा है उनका पॉजिटिव चलना भी तो उसमें भी उनको भी रहत मिल सकती है मिटिंग उनकी में कोशिस हरा बिर्ति के लिए कर रहा हूं तो साथियों यह कि जो तमाम सुझाव दिये इसके लिए हम संगर्स करेंगे हम सम्मिल कर रीड़ोजा कि बता दिया विसे शिक्षक की में बता दिया इनका डेलिगेशन मिल रहा वह आपको बता देगा अच्छा अभी इस समय आपका जो मामला अच्छा है साइद आपको अच्छी खबर मिले टीजीटी दोजा बारा के मामले में तीनों जो गुरूप है श्याम ओम प्रकास और पंगाजी और रामनिया जी एक गुरूप यह है एक जो धन्राज और नमौनान का है के हवाशिंग और बनवारी का इनका जो गुरूप है तीनों गुरूप हम दिल्ली भी गहे थे यहां सुप्रीम कोट में केस लगा हैं मैं वकील और आपकी पीस और पेसे से कभी भी समन्द नहीं रखता चाहिए नर्चिंग वरती दो जा तेरा में लोग कोट में वो जाने आप उन्से पूछ सकते हो बाराम पूछ सकते हो मैं जहां पेश्यों का मामला था मामला मजदूर रह करना जहां जहां आपको आउसकता पड़ा वहां सयो करना अभी भी आज भी मैं जाके आया तो उनका सुनवाई से पहले एक बार आना फोन करवाना जो करवान जितना हो सकेगा माप लोगों के लिए करूँगा आपके जो तीनों गुरुप थे उनके जो प्रतिनीदी मंदल आपको खुद बता देंगे कि क्या निर्णे होँ वहां सब मिलकर तीनों गुरुप के लोगों जो निर्णे होँ बताने मतलब नहीं आप उन्से बात कर सकते वह आप लोगों बताएंगे लेकिन मेरे तरफ से कोई कमी नहीं होगी अभी जो सुनवाई होगी से पहले मैं प आपको ही बता पाएंगे उन्चे आप चर्षक के लिए वह बता पाएंगे 600 निवासी स्कूल व्याख्यता वाले मामले में आज मिटिंग वहीं थी चैसाड़े देवंदर गया था इस मामले मिलागातार मिटिंगों का दोर जारी है कहा जा रहा है पंदरा सो सत्रा सो थारा सो कितने जो भी हैं चाहिए पंदरा सो वह है उसमें मुख्यमित्र जी को अंतिम निर्ने लेना है तो इतना कहना चाहूंगा कि जो पीसी सी चीप गोबिंशिंग रोटाचरा जी ने इस संब्द में दोबर गोशना की है वह विश्वास है पीसी सी चीप अपने वचन पर ख चाहिए आप लोगों के लिए वापस आंदोलन करना पड़ें मापके साथ रहूंगा पुरा साथ दोगा लेकिन मुझे पूर्ण विस्वास है मुख्यमित्री चीप पंदान करेंगे फिसी चीप अपना वादा निबाएंगे और अधिकारी जो पोजिटिव रेस्पोंस द जिनके कभी पॉंटों में रहें वह कम से हम जाग जाए अब तो अच्छी ख़बर है अच्छे आपके पद और ज्यादा बता रहें कि बढ़ेंगे तो 600 निवास नहीं बढ़ेंगे ज्यादा बढ़ेंगे जो बता रहें तो कम से कम आप लोग जाके अपने एक बार टीम को फिर मजबूत करें जिससे हम लोग जो जल से जल हम थोड़ा सा परेशा बनाएं तो मुख्यमत जी सिंवकृति देचुकर आपको न्याई मिल सके लेव टेक्निशन के जो एक सो पावन बेरती की जो निके मामले में आर्टी में को मैंने लिखवाया तो वह कह रहें कि मैं सम का सावंजी से मिला था और इंसे जो इसको डील कर रहें उन अधिकरिशे में मिलका था उन्हों का उपएंजी हमने एजेंसी वापस दो दिन बाद आएगी लेकिन जो हमारी कुछ और चर्चा ही हो रही है फिर उसके बाद जो वही देंगी तारी की कि हम कब से कब आवदन हम कोशिश कर रहे हैं कि इसी मेहने में विकिप्ति जारी करते यदि वह जो जो एजंसी कहेगी कि हमारा जो जो चीज़े हैं हमें तारीक जो आवदन की हम त्यार नहीं कर पाए या ते नहीं कर पाए तो वह समय ले ले तो उन्हों कहा कि लास्त हमने पहले सितंबर का की बरती है अभी तक पूरी की तोड़ी दिसंबर है बाइस आणे वाला जिसे हम जनवरी में निकाल दे तो कम जखे पाएंगे दो जार बाइस की बरती है वह असके खहरे ते लेकिंगे पूरी कोशिज करेंगे दिसंबर के एंड तक निकाने की यदि जो एजेंसियों समय पूरी रिपोर्ट मांगी और मुझे का है कि आपको फोन करके बुला लिया जाएगा तो उनकी जूनियर अकाउंटर लेकर अनिमिताही सामने थी उसकी रिपोर्ट उनसे मांगे और अधिक उनसे मिलकर और जो भी चीज़े होगी जितनी मदद मुझे होगी वह जानने के आपस मिलेगे और आपको नियाई मिले जितनी मुझे से कोशिश होगी मैं पूरी कोशिश करूँगा आप लोगों के लिए इस टोनों को परिणाम नहीं आए मैं गया उनको घ्यापन दिया विक्का नाम लिए जाहां हो लिए आप लोगों की मैं मदद लगातार कर रहा हू करना लेकिन मुझे इस पार पूर्ण विश्वास है कि आप लोगों का पिच्छा यानिकी नियाले से इस बरती परक्रिया का निस्तान हो जाए माने नियाले से हो जाना चाहिए कि साड़ी तीन बजे का समय दिया क्योंकि कई बार एडूकर जून नहीं पाते थे कई बार ज जाएंगे के सब्सक्राइब को अपके कंप्यूटर अनुदेशक भर्ती पर मतश्चा अब इसलीए करना चाहूंगा साथियों कंप्यूटर अनुदेशक भरती के लिए सरकाल ने सविधा के लिए का शिक्षयामंत्री जी ने कई बार मीडियाम बोला कि हम कर नहीं सकते हैं उनके बास मैं उनके बाद वहां पूछा फूरी मदद की फिर वहां से आगी की भाग दोड मेहने समा लिए यह लाइव है उनको पूछ ली जो बता देंगे फिर मैंने कहा कि हम उत्तरप्रदेश कूछ के रहेंगे बारा तारी को वहां पूछा तैरा को रुका और मैं वापस चोदा तारी को जनम दिन रगदान शीवरता जेपर पूछा पंद्रा तारी को रात को वापस निकला और सोला तारी को लखनव पहुंच गए सोला तारी को लखनव पहुंच गए करीब पचास साथ लोग हम वहां आगे बैठे हुए थे प्रिंका गांधी की का प्रोगाम कैंसल हुआ कई लोग बार चले गए ऐसे में पता चला कि प्रेश कंफरेंस करने प्रिंका गंधी जी आ रही है तो उन सब को मैंने बुलाया मीटिया होगी वहां सामने बैठेंगे जिसली प्रंगा गंधी जी वहाँ झालरा रा खड़ होगे कशरे हमें बिठाय। वह बिठाने के बाद जैसे उन्हों ने बिठाया हमने मीडिया ने भी चला दिया कि वहां जुबेर खान जी और दिरज गुज़जी प्रंका गंदी जी से मारी मुलाकात करवाएंगे उन्हें बात की दिरज गुज़जी ने बोला कि हम उपेन को जानते हैं हम आपकी मुलाकात करवा देंगे उपेन पांस लोगों को त्यार कर लो सातियों जो चीज़ों भी आपको लगाता लाइव के माद्यम से मीडिया में वह खबर चली थी कि वह खबर मीडिया में भी चली थी फिर जैसे ही प्रंका गांधी जी की वीची जो फ्रेंस कोंफरेंस वहां से खतम हुई और उपर गए वहां कुछ कार्यकरताओं से मिले हम इंतिजार करते रहे वहां प्रंका गांधी जी निकल गई उसके बाद हमारे लोग खड़े हुए हम गाड़ी के उधर गए तो उनके कार्यकरतों कंग्रिस कार्यकरतों से मार पीट भी मेरे साती इसे मार पीट जब मुझे प नियर्करताओं से ब immigration और ten के बाद हम वाग गये खाने के पारर थाने के बाद हमारे पचास 8 लोगों में मैंसे आतरब ऐस मोग बच्छे थे बाइस लोगों में से भी अदिकने लोग कह रहे थे हम वापस जा रहे हैं हमें बढ़ती नीची है हमारी जान जाए फिर मैंने अनलोगों कैसे जीशो रोका मैंने कहा कि मेरी इज्चत का सवाल मैं मर जाओं का नहीं जाओंगा और उन लोगों को जबरदस्ती वापस वहां ले गया वापस मां प्रदेशन किया फिर वहां से फूर्ट अक्वार में न्यूज लगवाई और फिर उसके बावजूद लोग रुक नहीं पारे थे मैंने उनको जूट बोला कि कल हमें मिलवाया जाएगा उन लोगों कैसे जैसे रोका सात्यों बाइस लोग बचे बाइस में भी कुछ लोग चले गए थे फिर इन लोग दिपेस और वहां धरवीर थे क्यार भाईया हम क्या करें दो तिन और लोग इसके जो मजबूत सात्य थे हम रुक सकते मेंने का हाथा जोड़ी जैसे मेरा काम हो मैंने कैसे जैसे घुस्या कि आप लोगों के लिए कैसे जैसे इन लोगों को रौका मैंने जूट बोला कि 12 बज़ें बूलाया जाएगा फिर उसके बात में वहां जाकर मैंने जो कर लूँगा उन्होंने बिठाया ता मैं नहीं जाने वाला और कई जगों से करने के बावजूद कुछ बहुत प्रियत्न करने के बावजूद हमें तीन लोगों का समय दिया गया मिलवाने का और मिलवाने का जो समय दिया गया उसके बाद उन लोगों के ले गया प्रिंगा गंदीजी मुलाकात की और आपके सामने है कि वो समीधा से इस्ताई भरती करवाई के साती हो इनसान मापके साथ ता जो सब लोग यानि साथ लोग जो आपके लोग थे बाइस लोग बचे थे बाइस में भी कई लोग बस के पास रात को गए तो उनके रहाए आजार उपर मंगे तो वापस आगे और वो लोगों ने यहां तक कहे दिया कि हमें बढ़ती नीची हमें जाना उन लोगों को जबरते सी जूट बोलके रोका मैंने इतना प्रेसर बना क कि जो समीधा जो मंत्री जिन मना करते हैं तो उस इस्ताई भरती की कोशना करवाकर राजिस्तान के पूरे देश में इकित्यास रचने का काम किया मातरब 22 लोगों में और वहां जो हालाती मैं जानता हूं यह सारे लोग मेरे वीडियो देख रहें कि इती इस भरती को इस आ वाले महीं था मुलाकात करवाने वाला भी महीं था और इस वरती को सब कुछ चैनल के साथ यह सच्छ आपके सामने इस बरती को जो समीधा टेश्ताई करवा के गोशना करवाई हम आए और अब जो आंदूलन चल रहा है कि विगवति जलत से जल जा रहियो जब मुख्यमंत आज भी राजस्तान बेरुजगार एकिकरत माहसं का डेलीगेशन गया था जिसमें 600 निवाशी और और बरती थे और जब मेरा फर्च बनता है जिस बरती को सवीदा से इस्ताई की कोशना कराक लाएं जो लोग मुझे कोल मेसेज करते हैं कि हमारी विगेप्ति कब जारी होगी में के सामने में बात रखी उन्होंने कहा कि जल्दी यहां से हम फाइल को शीव करती मिल जाएगी समंधित भरती को देकर अधिकारी सीमिला बोले केबिनेट में अप्रोल मिलते ही हम लोग भेज़ देंगे और जनवरी की विकिप्ति के लिए में ने बोला है और जो मैंने अधिर कि आप लोगों को बताया कि मेरी मुलाकाती हमारे प्रतिनीदी मंदल गी अब दिपेश कहरा हमारा तो किया रभर मैं तुमारे लिए ठोड़के रहा हूं तुमारा प्रतिनीदी मंदल गया वो राजस्तान विरूजगार एकिकर्ट महासंगा मैं गया था जो जिस व वहां से लेकर आया था तो मुझे मेरे पास जो बच्चे फोन करके जो विद्यारती फोन करके थे वहां क्या होगा परिशान होगा तो उनकी पीड़ा मेरे कानों गूजती है जब मैं वारता के लिए आज मैं गया था अन्य बर्तियों के लिए तो मैंने आपकी बात मजबूत से इस्ताई करवाकर एक इत्यास रख्चा और आज यो बात रखी आप लोगों की रख्या हूं आप अंदोलन कर रहे हो अपनी बात रख रहे हो अच्छी बात है त्यूट के मादे में जैसा मुझे स्योग हो रहा है मैं सही हो कर रहा हूं बिड़ी कल्ला जी के सिक्षा मंत अलग अलग परिश्चंटियां बंती है लेकिन यह जुरूर है कि यह जो प्रिश्चंटियां जो सच बताती है वह बावजूद भी जब तस्वीर बदल जाए जब लोग बदल जाए दुख होता लेकिन फिर भी सब कुछ सेन करके चल ठीक यार कोई बात नहीं इसे छोटे हैं फिर भी मैं लड़ता हूं उन लोगों के लिए उनके सपनों के लिए उनकी खुशियों के लिए और आज भी गया पूरी मदद पहले की थी जिस भरती को समयदा से इस्ताई करवाया और आगे भी विगबती जारी होने तक आपकी पूरी मदद करूंगा सब आप लोगों की मदद पेले की रहा हमेशा करूंगा इत्ती बात मुद कहने का वसकता नहीं थी लेकिन कई लोगों को पता नहीं प्रियुक्ति की भरती कैसे इस थाई हो पाई एक इसने किता सयोग किया है यह आप लोगों के लिए सच है साथियों फस्केर सकेंड के लिए मैं बता दिया पीटेंट बढ़ाने के बात चलिए बढ़ेंगे पूरी कोशिस करों में चिकेशावा कि मैं बोल चुका पसुदान साइक जलदारी वन रक्षक वन पाल जो बढ़तिया है जो जनवरी के लिए कहाई है चेर्में साब नहीं पंचाय राज लडी सी बर्ती 2013 चिंता ना करें इसके लिए मैं लगाओ प्रियोक्साला साइक से मैं आज फिर हो जाओंगा अब अगला नंबर आपकी भरती का ही है आपका कलेंडर जारी होगा मैं विश्वास दिला रहा हूं वादा कर रहा हूं क्योंकि जो भरती जो सब्सवास दिया गया कि इसी महने में कलंडर जारी होगा और कलंडर जल ले क्या हूंगा नए साल पर आप लोगों को तौपा दूँगा मैं पूरी मेहनत कर रहा हूं और आप चिंता मत कर इसके पीछे मैं पढ़ गया हूं तो आपको खुश्य मिलेगी लेकिन अभी ताली अब बार परिशान कर नहीं सकता कि जनवरी आना है लोग अने के बाद इतों गहूंगा तो जो कह रहा है कि नहीं पर एक्जाम नहीं होगी तो आप चिंता मत करो एक्जाम तो होगी अब जो समीधा करी में लगें उनको बोनस देते या क्या देते वो निर्णे अब सरकार को करना है अ क्या कर दिवोन देखर उनको भी लाप दिया जाता है और आप की लिए एक्जाम होती है को ना कुछ सरकार अच्छा सब के लिए निकालेगी लेकिन इस भरती प्रक्राइब जो दो जा तेरा से लंबित थी इसको पूरी करवाएंगे एक्जाम जरूर होगे इसके पटवारी की अभी पता चलेगा या तो पटवारी का परिणाम दिसमर एंड तक या फिर जनवरी फर्स्ट विक में ही इसका परिणाम के समावना है अभी चैर्में मोदी जी बात हुए थी वो ग्राम सेव की एक्जाम में बीजी है तो उसके बाद मैंसे मुलाखात करूंगा जिसका परिणाम जारी हो और अन्य लोगों से बात हुए तो दिसमर एंड या फिर जनवरी में इसका प्रिणाम जारी हो पएगा फारमाशिस्ट वाले भी लगाता मुझे बहुत कहते हैं कि आपने वादा के रवादा मैंने नहीं किया था सरकार ने किया था लिखित में वादा किया था आपका जी अबरती जो राजकुमार किया था उसके सामने में कुल्दी प्राका जी सामने मंतियों के सामने का साब ल सरकार को करना यार आप लोग जितने लोग आई पाnous जाके बैठ जाते फिर सवाल मुझे उठाते अरे मेरी मदद जो मुझे मुझे मदद करनी थी मैं आपको मिलवा सकता तापके आवाज उठा सकता आपकी बात पुछा सकता जब भी जाता शियों में आपकी बात उठाता हूं कि फार्मासिस्त बरति अभी तक अदूरी है वो जाता हूं कहता हूं कि फार्मासिस्त वाली 2018 वर्ति अदूरी इसको पूरा करें हमेसा रखता हूं इसे ज्यादा क्या कर सकता हूं जब थी तो मतलबात लगाता रख रहा हूं और जब भी मुलाखात हुमन रखूँगा इतना जरूर कर सकता है इस बरति प्रकाइब पूरी करेंगे ग्राम से में पंदा सुपदों की बढ़ने की जो सूचना मिली ती मैंने आपको ट्यूट कर दिया था इसी जी के जो राहूल दिव्या और मनिस्तीनों को न्याई मिल चुका है यह वह व्यक्ति थे जो सुरुचे संगर्स करते रहे गए थे लेकिन उन्हों होशला जंग संगर्स कुछ नहीं छोड़ा लगाता संगर्स उनका परिणाम उन सुपकाम ने जित्ती मदद हुई मैंने की वह यह नहीं देखता भीड़ो तीन व्यक्ति थे तभी उनका मैं साथ दे रहा था परिणाम आप लोगों के मेसेज आ रहे हैं अधिकतर जो मुद्धित हैं उनका मैं चर्चा कर चुका हूं और कोई रही तो मैं एक बार देख लेता हूं लोग कहेंगे हाँ कापी सद्धे से कहते हैं कि मिनना चाहते हैं तो कल बारा बज़े मैं ओपीस में रहूंगा मैं इस नगर थाने के सामने गंगा राम नगर गोपारफुरा बाइपास इस्तित्त राज्तां विरुजगार एकिकत्न महासंग प्रदेश का रहे हैं वहां जरूर आप कि लिए मैं प्रियास कर रहे हूं नहीं वर्यास साथ यो हमेशा आप लोगों के लिए बोल रहा हूं कि आज उनलोगों को मूपे तमाचा होंगा लेकिन मुझे खुशी इस बात की है कि वो लोग अब हालत उनके घंबीर है क्योंकि यह उन्हें अपनी ताकर दिखा दी साथ दियो एक पर मैं कोई फेस्बूक पर देख लिए तो कोई कमेंट कोई बढ़ती हो तुम्हें कि प्रियोक्साला साइक के लिए मुझे आज के लिए कहा था लोग बैठे मैं या तो जारी हो गया का जारी नहीं हुआ है जित्ती मदद हो कि मैं दुबारा बात करता हूं और यदी कि हां लाइबरियन का मेंसेज है लाइबरियन की मैं मांग करेंगे हाइख को अलब जोद्पूर मुझे जानना ही पड़ेगा बहुत परिशान रहे है कि जोद्पूर से ही लडीची की जो बढ़ती परिक्षा इसके नहीं और इसके मैं पूरी कोशिच्च करूं चलो सातियों अब मैं एक और आप लाइव में आप से फिर मुलाकात करूंगा साथ यह कहना चाहूंगा सजक रहे साचेत रहे भर्मित करने वाले डूप्लिकेट और कोफी फेस्ट केंग से बच करें लड़ेंगे और जितेंगे जैहिंद जैह बारत